Hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सब? Vidhik Shiksha के आज के सेगमेंट में आपके साथ हूं मैं आपका मित्र एमजे, और आज मैं आपको एक ऐसी परेशानी का हल बताने जा रहा हूं जिससे सभी तरह के लोग, शायद बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं। एक प्रॉब्लम तो इंटरव्यू के टाइम पर लोगों के पास से निकलकर मेरे पास आती है। कई बार लोग judiciary में इंटरव्यू पर पहुंच जाते हैं और जब उनका इंटरव्यू का डेट आता है तो एक परेशानी लेकर आते हैं कि सर मेरे टेंथ के मार्कशीट में नाम कुछ और है, ट्वेल्थ के मार्कशीट में नाम कुछ और है, ग्रेजुएशन के मार्कशीट में नाम कुछ और है, मुझे क्या करना होगा? या कई बार पिता के नाम में डिफरेंस आ जाता है, नाम की स्पेलिंग में परिवर्तन आ जाता है। एक तो और हद था, एक स्टूडेंट था मेरा रमेश नाम का, उसके एक डॉक्यूमेंट में उसका नाम रेशमा लिखा हुआ था, यहां तक की मिस्टेक हो सकती है। कई बार स्कूल या कॉलेज से सर्टिफिकेट मिलने में समस्या हो जाती है। जैसे आपको पता होना चाहिए, हमारे जो प्रधानमंत्री हैं देश के वर्तमान में, उनके एक डॉक्यूमेंट में उनका नाम लिखा है नरेंद्र मोदी और एक डॉक्यूमेंट में लिखा है नरेंद्र दामोदर दास मोदी। तो कई बार दो नामों के चलते लोगों को परेशानी हो जाती है और इंटरव्यू में या फाइनल इन्वेस्टिगेशन में ये डॉक्यूमेंट आपको प्रॉब्लम दे सकते हैं अगर आप गवर्नमेंट जॉब में जा रहे हैं। सामान्यतः भी कई बार लोगों को अपने नाम से शिकायत होती है, नाम पसंद नहीं आता खुद का। वैसे कहा तो ये जाता है कि नाम बड़ा या काम, आपका काम ही आपको बड़ा बनाता है। अदरवाइज सोचें किसी अपने अपने बच्चे का नाम हल्दीराम रख दिया हो, बच्चे का नाम रख दिया हल्दी, लेकिन वो नाम एक समय इतना बड़ा ब्रांड बन सकता है कि लोग उसके नमकीन ढूंढ रहे हैं पूरे भारत भर में, भारत में नहीं भारत के बाहर भी। तो नाम नहीं बड़ा होता, काम बड़ा होता है। लेकिन फिर भी कई बार ऐसे नाम बचपन में रख दिए गए हैं जो हमको बदलना है, तो कैसे बदलें? कई सारे लोग अपना खुद का नाम रखना चाहते हैं क्योंकि घर में, गांव देहात में नाम उसका रख दिया, बुधवार को पैदा हो गया तो बुधरू रख दिया, सोमवार को पैदा हो गया तो सोमारू रख दिया, मंगलवार को पैदा हुआ तो मंगलू राम रख दिया। बचपन में सिर पे बाल नहीं थे तो छत्तीसगढ़ में मैंने देखा एक बच्चे का नाम था टांगरू राम, टांगरू मतलब टकला। तो लोग अपना नाम बदलवाना चाहते हैं, इसकी प्रोसीजर क्या है आज मैं आपको बहुत ब्रीफ में बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहला काम जो आपको करना होता है वो ये कि जब कभी आप नाम बदलवाना चाहते हैं तो आपको एक एफिडेविट बनाना होगा। आप नोटरी पब्लिक के पास जाएं, एक एफिडेविट बनाएं, साधारणतः दस रुपए के स्टाम्प का एफिडेविट काम में आ जाता है और राज्यवार ये डिपेंड करता है। एफिडेविट में आपको लिखना होगा कि आपके अलग-अलग डॉक्यूमेंट में ये नाम है और आपको इस नाम से ही अब जाना जाना चाहिए। ये आपको ये लिखना होगा कि पहले आपका नाम ये था, अब नया नाम आपको, ये आपका ये नया नाम है जिससे आपको जाना जाए। ये जो एफिडेविट आप बनवाएंगे इसको आपको नोटरी पब्लिक से नोटराइज करना होगा और इस एफिडेविट को पब्लिश करवाना होगा या नाम परिवर्तन की सूचना आपको प्रकाशित करनी होगी न्यूज़पेपर में।
कोशिश ये करें कि एक इंग्लिश के पेपर में और एक हिंदी के पेपर में नाम परिवर्तन की सूचना प्रकाशित करवा दें। जो आपका नोटरी पब्लिक है वही आपको सूचना का फॉर्मेट भी प्रोवाइड करवा देगा। जो नाम चेंज करना है उसके प्रोसीजर के तहत नाम बदलने का जो कारण है वो भी आपको लिखना होता है। ऐसा इसीलिए करना होता है क्योंकि किसी अगर सरकारी डिपार्टमेंट को आपके नाम बदलने से ऐतराज है तो वो इसके लिए ऑब्जेक्शन ले सकें। जैसे कोई अपराधी है और वो अपना नाम इसीलिए बदलना चाहता है कि पुलिस उसे ट्रेस न कर सके, या कोई व्यक्ति जिसके नाम का वारंट निकल गया है वो अपना नाम बदलना चाहता है, तो आपने कई बार देखा होगा पुलिस अपराधी के नाम का जब आ, आ, कोई प्रोक्लेमेशन करती है, उद्घोषणा करती है, तो लिखा होता है फलां उर्फ, दूसरा नाम उर्फ, तीसरा नाम। तो उस व्यक्ति ने अपना नाम कई बार बदला होगा और उसे इस नाम से अलग-अलग नामों से लोग जान रहे होंगे। फिर आपको न्यूज़पेपर में इसीलिए पब्लिश करवाना होता है कि हर एक व्यक्ति जान सके कि आप जो है अपना नाम बदल रहे हैं और अगर किसी को ऑब्जेक्शन हो तो ऑब्जेक्शन ले सके या आपको क्लीन चिट मिल सके। जब आपका नाम उस न्यूज़पेपर में छप जाता है तो आपको एक एफिडेविट और बनाना होता है। यह एफिडेविट भी पहले जैसे एफिडेविट की तरह ही होगा, सिर्फ उसमें आपको एक नया पैरा जोड़ना होता है जिसमें लिखा होता है कि क्यों आपने अपना नाम या सरनेम बदला है। उदाहरण के लिए आपने अपने नाम के पीछे पहले कुछ नहीं लगाया था, फिर आपने अपना सरनेम लगा दिया है और अब आप अपना सरनेम या लगाना चाह रहे हैं या सरनेम आप बदलना चाह रहे हैं, तो आप उसमें लिखेंगे कि पहले वाला नाम मेरा ये था, अब नया नाम मेरा ये है, जिसके लिए मैंने प्रकाशन कर दिया है और न्यूज़पेपर में इस बात की सूचना दे दी है। इसके अलावा आपको एप्लीकेशन भी to the controller of publication के नाम से देनी होती है, जिसमें भी आपके नाम या सरनेम के बदलने का कारण लिखा हुआ होता है। इसके बाद आपको ये एप्लीकेशन, एफिडेविट, न्यूज़पेपर और अपना एक आईडी प्रूफ जिसमें आधार कार्ड हो सकता है, या सरनेम बदलने की स्थिति में माता-पिता के आधार कार्ड या उनका आईडी प्रूफ ये ले जाकर अपने जिले व राज्य के कंट्रोलर ऑफ पब्लिकेशन के ऑफिस में जमा करना होता है। इसके बाद आपका नाम आपके सरकारी राजपत्र में नेम चेंज के कॉलम में आ जाता है। सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों ही गजट का पब्लिकेशन करती हैं, जिसमें नेम चेंज कॉलम में आपका पुराना वाला नाम और नया वाला नाम प्रकाशित होगा। कुछ राज्य हैं जो गजट नहीं पब्लिश करती हैं इसके संबंध में, जैसे उत्तर प्रदेश, हरियाणा, तो इन राज्यों में नाम परिवर्तन का गजट नहीं निकलता, इनका नोटिफिकेशन दिल्ली में होता है। तो बेटर है आप दिल्ली के किसी एडवोकेट से संपर्क करें इसके बारे में। कई बार सेंट्रल गवर्नमेंट में काम करने वाले लोगों को अपना नाम बदलना होता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट का गजट माना जाता है। इसके अलावा भी कई डिपार्टमेंट हैं जिनमें जॉब करते हुए कोई नोटिफिकेशन करवाते हैं तो वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के गजट की मांग करते हैं और ये सारे गजट दिल्ली में ही होते हैं। एक बार अगर आपका नाम गजट में नेम चेंज कॉलम में आ गया तो इसका उपयोग आप अपने सभी डॉक्यूमेंट में नाम चेंज करवाने के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने एजुकेशन डॉक्यूमेंट में नाम चेंज करवाना चाहते हैं तो भी एक एप्लीकेशन आपको संबंधित बोर्ड या यूनिवर्सिटी को देना होता है, संबंधित शुल्क लेकर के वो नाम चेंज करवा देते हैं।
अगर आप शादी के बाद नाम चेंज करवाना चाह रहे हैं, पहले आपका सरनेम कुछ और था, शादी के बाद कुछ और हो गया है, तो इसके लिए एक दूसरा प्रोसीजर है। इसके लिए प्रोसीजर ये है कि आपको पहले अपना मैरिज सर्टिफिकेट बनवाना होगा। मैरिज सर्टिफिकेट की कॉपी आप हर एक डॉक्यूमेंट को चेंज करने के लिए लगवा सकते हैं और उस मैरिज सर्टिफिकेट की कॉपी के आधार पर ही आपका नाम परिवर्तन, सरनेम परिवर्तन हो सकता है और उस मैरिज सर्टिफिकेट के आधार पर ही आप अपने डॉक्यूमेंट में अपना सरनेम चेंज करवा सकते हैं। तो ये बहुत ही ब्रीफ प्रोसीजर था, समझने में बहुत ही आसान लग रहा होगा, लेकिन क्योंकि इसमें सरकारी विभाग और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का दखल है तो इसमें थोड़ा सा प्रोसीजर लंबा हो सकता है। मेरा ऐसा समझना है कि इस काम के लिए प्रोसेस सारा ऑनलाइन हो जाना चाहिए, जिससे कि व्यक्ति आराम से घर बैठे अपना आइडेंटिफिकेशन, अपना नाम चेंज करवा सकें। और मुझे, मेरा ऐसा मानना है कि नाम चेंज हो जाने पर भी उसका आधार नंबर सेम रहना चाहिए, जिससे कि किसी व्यक्ति को एक नंबर के आधार पर ही ट्रेस किया जा सके। तो ये था दस्तावेज में नाम बदलवाने का प्रोसीजर। अगर आपको ये प्रक्रिया आसान लगती हो या टफ लगती हो, आप खुद करना चाहते हो तो करें, या किसी समझदार वकील को पकड़ ले, थोड़ी मोड़ी फीस लेकर के वो आपका काम आसानी से करवा देगा। लेकिन मैं ये जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से इसीलिए दे रहा हूँ कि आप ये काम खुद करवा सकें। एक बात और समझ लें, अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी में लगे हुए हैं और आपके दो डॉक्यूमेंट में अलग-अलग नाम हैं, तो आपको साधारणतः नाम चेंज करवाने की आवश्यकता नहीं है। आप एक एफिडेविट बनवा के रख लें और वो एफिडेविट आपके काम में आएगा। एक एफिडेविट जब आप एग्जाम में जाएँगे तो आप एफिडेविट वहाँ ये देंगे कि मेरे तीन दस्तावेज में मेरे ये ये नाम हैं और मैं, मैं यही व्यक्ति हूँ जिसके अलग-अलग नाम यहाँ पर में हैं। आप एक शपथ पत्र जमा करते हैं और वो एक्सेप्ट कर लिया जाता है। तो अगर आपके अलग-अलग डॉक्यूमेंट में अलग-अलग नाम हैं तो वापस से रिपीट कर दूँ, दो तरीके हैं आपके पास। पहला कि सारे डॉक्यूमेंट में एक समान नाम करवा लीजिए, चेंज करने का प्रोसीजर मैंने आपको बताया। दूसरा, अगर आप नाम या सरनेम बदलना चाहते हैं इस प्रोसीजर से जाइए। तीसरी बात, अगर आपके एक डॉक्यूमेंट में नाम कुछ और है, दूसरे डॉक्यूमेंट में नाम कुछ और है, तो एक एफिडेविट बनवा कर रख लीजिए, ये आपको हमेशा ही काम में आएगा। चौथी और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, अगर आप माता-पिता हैं, पेरेंट्स हैं और इस चैनल से जुड़े हुए हैं, तो सभी दस्तावेजों में अपने बच्चे के नाम को ठीक-ठीक दर्ज करवाइए, नाम सोच समझ कर रखिए ताकि भविष्य में उसे ऐसी कोई परेशानी न हो। उम्मीद करता हूं ये लेक्चर आपके बहुत काम का है और आपको ये बात समझ में आ गई होगी। आज यहीं रुकते हैं, फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ आपके फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha पर। Have a nice time, take care, bye bye.